natural kahani में स्वागत है दोस्तों। अगर चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। हाल ही में नैना का विवाह हुआ था और उसके पति और ससुराल वालों के साथ एक जॉइंट फैमिली में रहना शुरू कर दिया था। कुछ दिनों बाद उसे पता चला कि वो अपनी सास के साथ नहीं रह सकती। नैना की सास रूढ़िवादी थी, जबकि नैना आधुनिक जीवन शैली जीने वाली लड़की थी। जल्द ही उसके बीच झगड़े होने लगे। कई महीनों के बीत जाने के बाद भी दोनों में से कोई भी अपना व्यवहार बदल नहीं पाया। समय के साथ साथ नैना और ज़्यादा आक्रामक हो गई और उसे अपनी सास से नफरत होना शुरू हो गया। वह सोचने लगी कि कैसे अपनी सास से छुटकारा पाया जाए। एक बार हमेशा की तरह जब उसने अपनी सास से झगड़ा किया और उसके पति ने अपनी माँ का साइड लिया, तब नैना का गुस्सा और भी ज़्यादा भड़क उठा। नैना के पिता एक केमिस्टर थे। उसने अपने पिता को पूरी बात बताई। उसने अपने पिता से कहा कि उसे कुछ जहर दे ताकि वो अपनी सास के खाने में मिलाकर उससे छुटकारा पा सके, नहीं तो वो अपने पति के घर वापस नहीं जाएगी। नैना के पिता को यह जानकर सुनकर काफ़ी दुख हुआ और उन्होंने अपनी बेटी से कहा, अगर तुम अपनी सास को जहर देती हो तो तुम और मैं, हम दोनों ही जेल चले जाएंगे। ऐसा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। नैना यह सुनने को राजी ना थी, ऐस लेकिन नैना सुनने और समझने की हालत में नहीं थी। आखिरकार उसके पिता ने कहा, ठीक है, जैसा तुम चाहती हो वैसा ही होगा, लेकिन मैं तुझे जेल में नहीं देखना चाहता। उसके पिता अंदर से पाउडर लाए और कहा, हर दिन जब तुम दोपहर का खाना भोजन, रात का भोजन करते हो तो अपनी सास के खाने में इसे मिला देना। इससे धीरे धीरे कुछ महीनों में वो मर जाएंगी और लोग सोचेंगे कि वह प्राकृतिक रूप से मरी है। उन्होंने यह भी कहा, क्योंकि किसी को भी तुम पर शक नहीं होना चाहिए, इसलिए आज से तुम अपनी सास के साथ नहीं लड़ोगी, बल्कि तुम उनकी देखभाल करोगी। भले ही वो कुछ भी कहे, तुम गुस्से से बात नहीं करोगी और हमेशा शांत रहोगी। नैना सहमत हो गई अपने पिता के बातों से और अपने ससुराल वापस आ गई और अपने पिता की सलाह के अनुसार उसने अपनी सास के खाने में पाउडर मिक्स करना शुरू कर दिया।
और बड़े ही प्यार के साथ बात करना शुरू कर दिया। समय बीतने के साथ साथ नैना की सास का नेचर भी बदलना शुरू हो गया, क्योंकि नैना अब अपनी सास की बहुत देखभाल करने लगी थी, इसलिए उसकी सास भी उसके प्रति विनम्र होने लगी और प्यार से बात करने लगी। पाँच महीने बीत गए और नैना खाने में पाउडर मिक्स कर रही थी, लेकिन अब घर का वातावरण बदल गया। कोई झगड़े नहीं थे, दोनों एक दूसरे की तारीफ़ करते। अब ऐसा लगता था मानो दोनों का रिश्ता माँ और बेटी का रिश्ता हो। अब नैना को चिंता होने लगी कि पाउडर की जगह से उसकी सास जल्दी से मर सकती है। वह अपने पिता के घर पर गई और उससे कहा, पिताजी पिताजी, कृपया मुझे उस जहरीले पाउडर के प्रभाव को ठीक करने के लिए इलाज बताइए। मैं अपनी सास को खोना नहीं चाहती। वो मेरी माँ की तरह है और मैं उन्हें अब प्यार करती हूँ। उनके पिता मुस्कुराए और कहा, कौन सा जहर बेटा, मैंने तो तुझे बस सिंपल नॉर्मल एक शुगर फ्री पाउडर दिया था और तुझे अपनी सास से प्यार से बात करने को कहा था।
और आज देख लो, तुम दोनों का रिश्ता झगड़ा के जगह प्यार में बदल गया है। यही कारण है कि तुम अब अपनी सास से प्यार करने लगी हो।
और उन्हें अब खोना नहीं चाहती। बेटा, यह अक्सर कई मतभेदों को जन्म देता है। हालांकि हमें एक दूसरे को समझने की कोशिश करनी चाहिए और एक दूसरे के साथ स्वस्थ संबंध बनाने के लिए थोड़ा अपने आप को भी बदलना चाहिए। और जब इस तरह के मतभेद रिश्तों के बीच उठते हैं तो उसके प्रियजनों का कर्तव्य है कि वे उसे शांत रखें और सही रास्ते की ओर मार्गदर्शन करें। तो दोस्तों, ये छोटी सी सास बहू की कहानी आपको कैसी लगी एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नई कहानी के साथ। हर हर महादेव। धन्यवाद।